अपने भाई उदय चोपड़ा के फ्लॉप करियर पर पहली बार Aditya Chopra ने रिएक्ट किया है। Nepotism के मुद्दे पर उन्होंने अपनी बेबाक राय रखी। The romantics में आदित्य ने कहा कि लोगों ने मुझे फिल्म मेकर के तौर पर अपनाया तो वहीं दूसरी ओर हम उदय को स्टार नहीं बना सके। उदय एक बेहतरीन एक्टर है, लेकिन ऑडियंस ने उन्हें स्वीकार नहीं किया। फिल्म इंडस्ट्री में कई सालों से nepotism पर डिबेट हो रही है। हर सेलिब्रिटी का इसे लेकर अपना एक अलग ही नजरिया है। Netflix की Documentary the Romantics में filmmaker aditya chopra ने nepotism पर अपनी राय रखते हुए अपने भाई उदय के फ्लॉप करियर का उदाहरण दिया। उन्होंने बताया कि कैसे एक बड़े फिल्म मेकर होकर भी वो अपने भाई को स्टार नहीं बना पाए। The romantics में Aditya Chopra ने कहा, एक चीज़ है जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज करते हैं और वो ये कि हर कोई जो फिल्मी बैकग्राउंड से है सक्सेसफुल नहीं है। मैं इस बात को बाकी लोगों को मेंशन किए बिना स्पष्ट कर सकता हूँ। मैं इसे अपनी खुद की फैमिली के ज़रिए स्पष्ट कर सकता हूँ। मेरा भाई एक एक्टर है, वो बहुत सक्सेसफुल नहीं है, वो बहुत बड़े फिल्म मेकर का बेटा है, वो बहुत बड़े फिल्म मेकर का भाई है। सोचिए, यशराज जैसी कंपनी ने कई न्यू कमर्स को लॉन्च किया है, लेकिन हम उदय चोपड़ा को स्टार नहीं बना पाए। लोगों ने मुझे एक फिल्म मेकर के तौर पर अपनाया तो वहीं दूसरी ओर हम उदय को स्टार नहीं बना सके। उदय एक बेहतरीन एक्टर हैं, लेकिन ऑडियंस उन्हें स्वीकार नहीं कर पाई। पहली फिल्म और धूम के बावजूद उदय का लोगों के दिलों में जगह बना पाना बहुत मुश्किल था। बॉटम लाइन ये है कि ऑडियंस केवल उन्हीं को पसंद या एक्सेप्ट करती है जिसे वो करना चाहती है। उन्हें ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस फैमिली बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखते हैं। उदय चोपड़ा की बात करें तो उन्होंने अपने करियर की शुरुआत बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर की थी। उनकी पहली फिल्म लम्हे थी। इसके बाद उदय ने डर, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे और दिल तो पागल है जैसी मूवी में बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर काम किया। साल 2000 में आई फिल्म मोहब्बतें से उदय चोपड़ा ने डेब्यू किया। इसके बाद वो मेरे यार की शादी है, मुझसे दोस्ती करोगे और धूम जैसी मूवीज़ में दिखे। उदय कभी लीड हीरो नहीं बन पाए। कुछ मूवीज़ में सपोर्टिंग हीरो का काम उनका ज़रूर पसंद किया गया, लेकिन उदय ने कई मूवीज़ भी प्रोड्यूस की, पर एक्टिंग की फील्ड से वो धीरे-धीरे गायब होते चले गए। वो आखिरी बार धूम थ्री में दिखाई दिए थे। वहीं उदय भी अपने फेलियर पर खुलकर बात करते हुए कहते हैं कि बहुत से कारण हो सकते हैं। एक तो मेरी अपीयरेंस कन्वेंशनल हीरो की तरह नहीं है, मैं उनकी तरह बॉडी या लुक में नहीं था। हालांकि एक्टिंग तो मेरी डिसेंट रही है, डिसेंट रही है। मैं सोचता था कि मैं जिस तरह लोगों को दिखाना चाहता था, दर्शक उस रूप में मुझे स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे और मुझे इसमें कोई अब गुरेज भी नहीं है। दोबारा एक्टिंग में वापसी पर उदय कहते हैं, मैंने सोचा नहीं है और ना ही मुझे इससे इनकार है। अगर अच्छा मौका मिलेगा तो मैं एक बार ज़रूर सोचूंगा।